हेलो बच्चों, एक बार फिर मैं आलोक कुमार आप सभी का Alok Physics Class में स्वागत करता हूं। जैसा कि हम लोगों ने पिछले class में बच्चों उष्मागतिकी से संबंधित महत्वपूर्ण पद रुद्धोष्म प्रक्रम है कि नहीं द्वारा कार्य का व्यंजक हम लोगों ने प्राप्त किया था बच्चों, और उससे संबंधित महत्वपूर्ण बातों पर हम लोगों ने चर्चा किया था बच्चों। तो चलिए आज हम लोग उसी class को आगे बढ़ाएंगे और आज हम लोग जानने का प्रयास करेंगे बच्चों कि समतापीय प्रक्रम में कार्य है ना का व्यंजक किस प्रकार ज्ञात किया जाता है, है ना। तो मेरे साथ आज बने रहेंगे बच्चों और अपने साथ कॉपी कलम को लेकर के बैठेंगे ताकि मैं जो इम्पोर्टेंट बात आप लोगों को बताऊंगा उसे आप लोग अपने कॉपी में नोट कर पाएंगे, है ना। तो चलिए बिना समय गवाए जो है हम लोग आज बात करते हैं समतापीय प्रक्रम में। तो सबसे पहला बात यहाँ पर यह है बच्चों कि समतापीय प्रक्रम और रुद्धोष्म प्रक्रम उष्मागतिकी से संबंधित दो महत्वपूर्ण प्रक्रम होता है, ठीक है। यदि आप लोग इसके विषय में नहीं जानते हैं तो मेरे पिछले वाले वीडियो में जाएँ और समतापीय प्रक्रम और रुद्धोष्म प्रक्रम को किस प्रकार पूर्ण कराया जाता है, है ना, इसका पूरा फुल डिस्क्रिप्शन जो है बच्चों मेरे वीडियो में दिया गया है, है ना। फुल डिटेल वीडियो मैंने इसका बनाया है बच्चों, तो आप लोग उस वीडियो को पहले समझें कि समतापीय प्रक्रम जो है किस प्रकार पूर्ण कराया जाता है। उसके बाद यदि आप लोग यहाँ पर आएंगे तो आप लोगों को ज़्यादा समझ में आएगा बच्चों। तो चलिए हम लोग बिना समय गवाए जो है आज हम लोग इसे जानने का प्रयास करते हैं बच्चों कि समतापीय प्रक्रम किस प्रकार पूर्ण कराया जाता है। तो यहाँ पे सबसे पहली बात आप लोगों को देखना है बच्चों कि मान लेते हैं कि मेरे पास एक पिस्टन है, है कि नहीं, एक पात्र है। रुद्धोष्म प्रक्रम में मैंने आप लोगों को बताया था कि ये पात्र जो है बच्चों को पूर्णतः कुचालक होता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पर मैं बता रहा हूँ कि ये एक, ये एक पात्र है जो कि पूर्णतः चालक है। इसका मतलब है कि इसमें ऊष्मा का आदान प्रदान जो होता है इस पात्र की दीवार के द्वारा संभव है, मतलब हो पाता है। और इसी में एक घर्षण युक्त सुचालक पिस्टन लगा हुआ है। रुद्धोष्म प्रक्रम और समतापीय प्रक्रम में बस अंतर इतना ही होता है कि रुद्धोष्म प्रक्रम में जो पात्र हम इस्तेमाल करते हैं वो पात्र पूर्णतः कुचालक होता है, उसमें ऊष्मा की हानि दीवारों द्वारा नहीं होती है। लेकिन समतापीय प्रक्रम में जो होती है ऊष्मा की हानि दीवारों द्वारा हो सकती है। रुद्धोष्म प्रक्रम की प्रक्रिया बहुत तीव्र गति से होती है, लेकिन समतापीय प्रक्रम की प्रक्रिया जो होती है बहुत स्लो होती है, धीरे धीरे होती है, ठीक है। अर्थात इसमें क्या होता है कि ऊष्मा के आदान प्रदान करने के लिए निकाय को काफ़ी अधिक समय मिल जाता है, जिसके वजह से क्या होता है कि ताप जो होता है वो कांस्टेंट हो जाता है, ठीक है, ताप कांस्टेंट रह जाता है। बस यही बात है, आप लोगों को इसमें थोड़ी बहुत समझदारी विकसित करनी पड़ेगी, जो कि आप लोग वीडियो देख करके पूरा समझ सकते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहले आप लोगों को देखना पड़ेगा कि ये एक पात्र है जो कि पूर्णतः सुचालक पात्र है बच्चों। ये कौन सा पात्र है? एक सुचालक पात्र है, है कि नहीं, कंडक्टिंग वेसल्स जिसको हम लोग कहते हैं कि ये एक सुचालक पात्र है। इसके अंदर जो होती है आदर्श गैस के कुछ अणु जो है इसके अंदर रखी गई है।
है कि नहीं। जब इस, जब इस गैस को गर्म किया जाता है बच्चों, है कि नहीं, जब इस गैस को हम लोग गर्म करते हैं तो इसके अंदर क्या गैस जो होती है वो गर्म हो जाती है, जिसके वजह से इस गैस का दाब यहाँ पर कितना है, P है, है ना। और अभी मान लेते हैं कि इसका अभी आयतन जो है वो भी है। जब इसके अंदर गैस जब गर्म हो जाती है तो वो गैस क्या करती है, पात्र की दीवारों पर दाब डालती है, जिसके वजह से पिस्टन के ऊपरी सतह पर भी वो क्या करेगी, दाब डालेगी और पिस्टन धीरे धीरे बाहर की ओर खिसकेगा। तो हम लोग ये बात मान लेते हैं बच्चों कि पिस्टन जो है अभी वो कुछ दूरी से बाहर की ओर विस्थापित हो गया। ये दूरी को हम लोग कितना मान लेते हैं, dx मान लेते हैं कि dx दूरी से पिस्टन क्या हुई, बाहर की ओर विस्थापित हुई। तो विस्थापन में जो होता है कुछ कार्य करना पड़ता है, क्योंकि ये जो अभी गैस जो है वो पिस्टन पर कुछ बल लगाता है और बल आरोपित करने के वजह से जो है पिस्टन बाहर की ओर dx दूरी से विस्थापित हो जाता है। अर्थात लगाया गया बल और उत्पन्न विस्थापन के गुणनफल को हम लोग कार्य कहते हैं। इसी कार्य का व्यंजक हम लोगों को ज्ञात करना है, ठीक है। तो यहाँ पर हम यहाँ पर देखिए कुछ बातें यहाँ पर लिखते हैं बच्चों। देखिए कि माना, देखिए माना एक सुचालक पात्र, देखिए माना एक सुचालक पात्र है कि नहीं, सुचालक पात्र में, माना एक सुचालक पात्र में आदर्श गैस का, है कि नहीं, आदर्श गैस का, आदर्श गैस का कुछ अणु रखा गया है, है कि नहीं, आदर्श गैस का कुछ अणु रखा गया है, आदर्श गैस का कुछ अणु रखा गया है, ठीक है, आदर्श गैस का कुछ अणु रखा गया है। इसे, है कि नहीं, इसे समतापीय विधि द्वारा गर्म किया जा रहा है। कौन विधि द्वारा? इसे समतापीय विधि द्वारा, आइसोथर्मली जो है process द्वारा इसे गर्म किया जा रहा है, समतापीय विधि द्वारा गर्म किया जा रहा है, समतापीय विधि द्वारा गर्म किया जा रहा है, गर्म किया जा रहा है, जिससे, जिससे गैस का, जिससे गैस का आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होती है, है कि नहीं, इंटरनल एनर्जी, आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होती है, गैस के आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होती है, गैस के आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि होती है, ठीक है। अब क्या करेगी, आंतरिक ऊर्जा में वृद्धि हुई, अब क्या करेगा कि गैस पात्र की दीवार पर, देखिए गैस पात्र की दीवार पर, गैस पात्र की दीवार पर दाब डालता है, दाब डालता है, पात्र की दीवार पर दाब डालता है, ठीक है ना। गैस जो है पात्र की दीवार पर क्या करता है, वो दाब डालता है। तो मान लिया, देखिए यहाँ पर माना, देखिए माना कि माना गैस का, देखिए गैस का दाब, माना कि गैस का दाब P तथा आयतन, गैस का दाब P तथा आयतन भी है, है कि नहीं। देखिए पिस्टन पर, देखिए पिस्टन पर, पिस्टन पर गैस द्वारा, पिस्टन पर गैस द्वारा, डाला गया या लगाया गया भी लिख सकते हैं कि लगाया गया है ना, गैस पिस्टन पर गैस द्वारा लगाया गया बल कितना होगा। तो बल आप लोग जानते हैं कि F is equal to P into A होता है, जहां A क्या है, यहाँ मैं लिख देता हूं कि जहां A जो है पिस्टन का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। क्या है, पिस्टन का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, पिस्टन का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, ठीक है, पिस्टन का अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। तो पिस्टन का ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है बच्चों, ये वाला पिस्टन, ठीक है ना, इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल कितना है, ए है। तो ये आप कहेंगे कि व्यंजक मैंने कहाँ से लाया, तो ये व्यंजक आप दाब की परिभाषा से देख सकते हैं कि दाब बराबर क्या होता है, P is equal to F by A होता है, प्रति एकांक क्षेत्रफल पर लगने वाले बल को दाब कहते हैं। तो F बराबर P इंटू ए हो जाएगा, ठीक है। अब देखिए क्या होता है कि इस बल के कारण, इस बल के कारण पिस्टन, इस बल के कारण, ठीक है, पिस्टन, इस बल के कारण पिस्टन बाहर की ओर, है कि नहीं, बाहर की ओर dx दूरी से, है कि नहीं, dx दूरी से विस्थापित होता है। इस बल के कारण पिस्टन बाहर की ओर dx दूरी से विस्थापित होता है, dx दूरी से विस्थापित होता है। आप फिगर में भी देख सकते हैं कि पिस्टन dx दूरी से बाहर की ओर विस्थापित हो गया। तो विस्थापन में किया गया कार्य कितना हो जाएगा, तो यहाँ पे लिखिए कि विस्थापन में किया गया कार्य, विस्थापन में गैस द्वारा, विस्थापन में गैस द्वारा किया गया कार्य, किया गया कार्य कितना होगा, कार्य तो हम लोग मान लेते हैं कि डी डब्ल्यू होता है। कार्य का व्यंजक आप लोग जानते हैं कि एफ इंटू डी एक्स होता है। बल गुना विस्थापन को हम लोग क्या कहते हैं, कार्य कहते हैं। अब बल का मान यहाँ जो है इससे यहाँ पे रख देंगे। देखिए बल का मान रखने पर, देखिए बल का मान रखने पर, बल का मान रखने पर, तो बल का मान रख देंगे तो D W is equal to P, F is equal to P into A है, यहाँ पे भी रख देंगे, क्या हो जाएगा देखिए पी ए और ये हो गया मेरा डी एक्स, ठीक है। अब बात आता है कि ये जो टर्म हम मेरे पास आया है ए डी एक्स, ये क्या है, तो इसको एक बार समझने का फिगर में आप लोग प्रयास करेंगे। ये क्या है, अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है, पिस्टन के अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है। पिस्टन कैसा होता है, एक वृत्ताकार होता है, एक वलय के आकार का होता है, रिंग के जैसा होता है, है कि नहीं। ये एक पिस्टन है, है ना, जिसको कहते हैं सॉलिड मतलब रिंग होता है, बीच में उसका गैप नहीं होता है, है कि नहीं। तो ये एक क्या है, एक मतलब वृत्ताकार होता है, इसका अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल ए है और इसको बाहर की ओर मैंने डी एक्स दूरी से विस्थापित किया। तो इसका मतलब है कि गैस भी जो है इतना दूर तक फैला है, प्रसार हुआ है गैस में भी, ठीक है ना। पिस्टन यहाँ पे आएगा तो गैस भी प्रसारित हो जाएगी।
तो अब यहाँ पर बात समझिएगा कि ये अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल है और ये दूरी है। तो अनुप्रस्थ काट का क्षेत्रफल और गुना दूरी को हम लोग आयतन कहते हैं। तो ये कौन सा आयतन है? ये आयतन वो आयतन है जो गैस प्रसारित हुआ है। इसका मतलब कह सकते हैं कि ए डी एक्स प्रसारित गैस का आयतन है, ठीक है। यहाँ पे भी समीकरण को आगे बढ़ाएंगे तो D W is equal to हो जाएगा पी डी वी, जहाँ D V is equal to कितना है, देखिए जहाँ D V is equal to A D X है, इसको क्या कहा जाता है, प्रसारित। देखिए इसको लिखते हैं प्रसारित गैस का, है कि नहीं, प्रसारित गैस का आयतन है, इसको कहते हैं प्रसारित गैस का आयतन है बच्चों। ये बात आप लोगों को समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब यहाँ पर इस समीकरण में हम लोग कुछ चेंजिंग करेंगे कि यहाँ पर हम लोग बात समझिएगा कि जो आदर्श गैस रखे हैं, है कि नहीं, उसी गैस का समीकरण का यहाँ पर इस्तेमाल करेंगे। तो लिखेंगे आदर्श गैस के अवस्था समीकरण से। देखिए आदर्श गैस के, है ना, आदर्श गैस के अवस्था समीकरण से, ठीक है ना, आदर्श गैस के अवस्था समीकरण से। तो आदर्श गैस का अवस्था समीकरण जो होता है वो P V is equal to N R T होता है, जहाँ एन जो है मोल की संख्या होती है, जहाँ एन इज इक्वल टू मोल की संख्या, मोल की संख्या है, है कि नहीं, लिया गया गैस कितना मोल लिए। यहाँ पर N is equal to one, इसका मतलब हम लोग एक गैस, एक मोल गैस का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो समीकरण मेरा कन्वर्ट हो जाएगा, एन का वैल्यू वन हो जाएगा तो P is equal to R T हो जाएगा। तो P का वैल्यू हम लोगों को यहाँ से फाइंड कर लेना है। तो P is equal to कितना हो गया, देखिए आर टी बाई यहाँ पर कितना हो गया V। बात समझ में आ गई। अब ये मान जो है P का मान हम लोग इस समीकरण में रख देंगे यहाँ पर। तो यहाँ पर क्या लिखेंगे, देखिए P का मान ऊपर के समीकरण में रखने पर, देखिए P का मान, बात समझिएगा कि P का मान ऊपर के, P का मान ऊपर के समीकरण में, P का मान ऊपर के समीकरण में रखने पर, तो रखेंगे तो D W is equal to हमको क्या प्राप्त हुआ, P की जगह में हम लोग क्या रख देंगे, देखिए आर टी बाई यहाँ पर V और यहाँ पर आपका एक वेरिएबल है डी वी। तो ये समीकरण हम लोगों को जाकर के प्राप्त हुआ। अब मैं आप लोगों को पुनः बता देना चाहता हूँ बच्चों एक बात, देखिए यहाँ पर मान लेते हैं कि ये मेरा एक पिस्टन है, ये पात्र है, इस पर एक पिस्टन लगा हुआ है, आदर्श गैस के कुछ अणु इसके अंदर रखे गए हैं। जब इसे गर्म किया जाता है तो पिस्टन आप लोग जानते हैं कि बाहर की ओर खिसक जाता है। तो इस पात्र का मान लेते हैं कि पात्र का प्रारंभिक आयतन जो है वो कितना हो गया वी वन, we का ही मान कितना है हम लोग मान लेते हैं वी वन. और जब गैस प्रसारित होकर के यहाँ पर चले जाता है तो इस स्थिति में जो गैस का आयतन है वो भी किस में बदल जाता है, वी टू में। तो कहने का मतलब है कि भी का मान दो बार परिवर्तन हो रहा है, नहीं, एक बार इस गैस का प्रारंभिक आयतन वी वन मान लिया और एक बार गैस का अंतिम आयतन हम लोग वी टू मान लिए। तो अब हम लोग कि गैस का आयतन वी वन से लेकर के वी टू तक, है कि नहीं, बढ़ने में कुल कितना कार्य हुआ इसी के हम लोगों को यहाँ पर गणना करना है। तो यहाँ पर लिखेंगे कि देखिए गैस का आयतन, गैस का मान लेते हैं कि गैस का प्रारंभिक आयतन, गैस का प्रारंभिक आयतन V1 तथा अंतिम आयतन V2 है। गैस का प्रारंभिक आयतन V1 तथा अंतिम आयतन अंतिम आयतन V2 है। अब देखिए V1 से V2 तक, V1 से V2 तक आयतन वृद्धि में, V1 से V2 तक आयतन वृद्धि में कुल किया गया कार्य, कुल किया गया कार्य कितना होगा, ठीक है ना। तो इसको इंटीग्रेट करना पड़ेगा, तो इंटीग्रेट कर दिए डी डब्ल्यू, इधर भी इंटीग्रेट करेंगे, कहाँ से कहाँ तक, we one से लेकर के we to तक हमको इंटीग्रेट करना पड़ेगा। और यहाँ पर कितना हो गया, देखिए आर टी बाई we और इधर कितना हो गया मेरा डी वी हो गया, ठीक है, ये हो गया बच्चों। तो अब हम लोग इसका इंटीग्रेशन करेंगे। कांस्टेंट टर्म कौन कौन सा है, देखिए हम लोग समतापीय प्रक्रम है, समतापीय प्रक्रम में जानते हैं कि ताप कांस्टेंट होता है, ये बाहर चला जाएगा, और ये आर जो होता है इसको हम लोग गैस कांस्टेंट कहा जाता है, आर को हम लोग गैस नियतांक कहा जाता है, आर को गैस नियतांक कहते हैं, और टी समतापीय प्रक्रिया में नियत होती है, समतापीय प्रक्रिया में नियत होती है, समतापीय प्रक्रिया में क्या होती है, नियत होती है, समतापीय प्रक्रिया में ये नियत है, कौन, टी। तो दोनों ही टर्म जो है बाहर निकल जाएगा, that's implies. अब डी डब्ल्यू का इंटीग्रेशन डब्ल्यू होता है, आर टी देखिए यहाँ से बाहर निकल गया, सिर्फ इंटीग्रेशन किसका होगा, देखिए यहाँ पर डी we by यहाँ पर हो गया भी। तो आप लोग जानते हैं इंटीग्रेशंस में कि D V D X by X यही टर्म है यहाँ पर, तो इसका इंटीग्रेशन आप लोग जानते होंगे कि लॉग ई होता है, सॉरी लॉग एक्स होता है नेचुरल्स है ना, लॉग के साथ, नेचुरल्स लॉग में ई यहाँ पर हिडन रहता है, छुपा हुआ रहता है। तो इसका इंटीग्रेशन से यदि हम लोग करने जाएंगे तो W is equal to कितना हो गया आर टी, और इसका इंटीग्रेशन हो जाएगा लॉग भी। बात समझ में आ गया। अब यहाँ से लिमिट लग जाएगा, we one से लेकर हो गया we to तक। अब एक एक करके लिमिट इसको सेटिस्फाई करेगा, तो that's implies W is equal to यहाँ पर हो गया आर टी, और ये देखिए लॉग एक बार भी को we to satisfy करेगा तो we to minus हो जाएगा लॉग और ये we one. तो आप लोग फार्मूला जानते होंगे बच्चों कि log A minus log B is equal to कितना होता है, लॉग ए बाई बी होता है, ठीक है। तो यही फार्मूला का इस्तेमाल यहाँ पर भी करेंगे, तो that's implies W is equal to R T हो गया, और ये हो जाएगा लॉग we two by यहाँ पर हो जाएगा we one. तो ये तो नेचुरल्स लॉग था ना बच्चों, तो इसको लॉग को हम लोग किसके रूप में कन्वर्ट करेंगे, टेन के बेस में कन्वर्ट करेंगे। तो मैं यहाँ पे आप लोगों को थोड़ा सा बता देना चाहता हूँ कि नेचुरल्स लॉग को टेन के बेस में हम लोग कैसे कन्वर्ट करते हैं। तो लॉग देखिए नेचुरल्स लॉग एक्स है ना, तो इसको हम लोग कैसे कन्वर्ट करेंगे, तो लॉग ई टेन इंटू यहाँ पर हो जाएगा लॉग टेन एक्स, ठीक है, बात समझें। तो इसका जो वैल्यू होता है वो वैल्यू होता है टू पॉइंट थ्री जीरो थ्री, इसका वैल्यू होता है। तो हम लोग इसको इसी तरह कन्वर्ट यहाँ पर करेंगे, तो W is equal to कितना हो जाएगा, यहाँ पर हो गया आर टी। तो मैं डायरेक्ट यहाँ पर लिख देता हूँ बच्चों कि देखिए टू पॉइंट है कि नहीं थ्री जीरो थ्री लॉग, अब यहाँ पर जो ई मेरा छुपा हुआ था वो टेन में बदल जाएगा और यहाँ पर हो जाएगा we to by यहाँ पर होगा we one, ठीक है ना। तो ये एक्सप्रेशंस कुछ मेरा, इसको हम लोग अरेंज करके हम यहाँ पर लिख देते हैं बच्चों। देखिए इसको हम लोग थोड़ा सा अरेंज करके यहाँ पर लिख देते हैं कि W is equal to two point three zero three, ये हो गया आर टी, ये हो गया लॉग टेन, ये कितना हो जाएगा V two by V one. ये मेरा जो है isothermal process में work है, किया गया कार्य का व्यंजक होता है। तो काफ़ी आसान है बच्चों, आप लोग दो बार तीन बार इससे प्रैक्टिस करेंगे तो हमको लगता है कि इसमें आप लोग जो है ना महारत हासिल कर सकते हैं, ठीक है। तो यही है समतापीय प्रक्रम में किया गया कार्य का व्यंजक। तो अब हम लोग थोड़ी सी बात कर लेते हैं बच्चों, क्योंकि मैंने आप लोगों को रुद्धोष्म प्रक्रम किस प्रकार पूर्ण कराया जाता है इसके बारे में बता दिया, समतापीय प्रक्रम किस प्रकार पूर्ण कराया जाता है इसके बारे में बताया, समतापीय प्रक्रम में कार्य बता दिया, रुद्धोष्म प्रक्रम में भी मैंने कार्य बता दिया। लेकिन अब हम लोगों को समझ में नहीं आ रहा है कि जब हम लोग यदि समतापीय प्रक्रम में का ग्राफ खींचते हैं और रुद्धोष्म प्रक्रम में ग्राफ खींचते हैं तो ग्राफ का जो ढाल होता है, है कि नहीं, वो किस प्रक्रम में ज़्यादा होता है, इसके बारे में हम लोग यहाँ पर चर्चा करेंगे, ठीक है ना। तो चलिए नेक्स्ट पेज में उसे देखते हैं। देखिए बच्चों यहाँ पर हम लोग क्या कर चर्चा, चर्चा के यहाँ पे करेंगे, समतापीय, देखिए समतापीय तथा रुद्धोष्म, समतापीय तथा रुद्धोष्म प्रक्रम में, समतापीय तथा रुद्धोष्म प्रक्रम में ग्राफ का ढाल, ठीक है ना, ग्राफ का ढाल की तुलना करना है, ग्राफ के ढाल की तुलना करना है, है ना, comparison हम लोगों को करना है। बात समझ में आ रहा है बच्चों आप लोगों को, है कि नहीं? तो समझने का प्रयास करेंगे कि ग्राफ का ढाल की हम लोगों को तुलना है, करना है। तो आप लोग यहाँ पर एक बात देखते हैं कि समतापीय प्रक्रम में, समतापीय प्रक्रम के समीकरण से, ठीक है, समतापीय प्रक्रम के समीकरण से, समतापीय प्रक्रम का जो समीकरण होता है वो PV is equal to constant होता है। क्या होता है? PV is equal to constant, ठीक है। अब हम लोग इसका अवकलन करेंगे, क्या करेंगे? अवकलन करने पर, अवकलन करने पर, तो इसका अवकलन करेंगे तो एक बार P को कांस्टेंट करके V का अवकलन करेंगे तो dV प्राप्त हुआ। एक बार V को कांस्टेंट करके P का करेंगे तो V dP is equal to constant का अवकलन कितना हो जाता है? जीरो होता है। तो डेट सिंप्लाइज इसको सॉल्व करेंगे, बराबर को उधर ले जाएंगे तो ये हो गया P D V is equal to minus V D P. समझ में आ गया? तो अब that's implies P V by D V का वैल्यू हम लोग निकाल लेंगे, P V by D V, ठीक है ना, is equal to कितना हो जाएगा आप जान पा रहे हैं, तो यहाँ पर हो जाएगा minus V sorry P by V, इसको हम लोग समीकरण नंबर एक कहेंगे। तो ये समीकरण निकल गया। ये अब D P by D V जो देख रहे हैं, जहाँ D P by D V वो क्या है, जहाँ D V sorry D P by D V क्या है, ग्राफ का ढाल है, ग्राफ का ढाल है। P और V के बीच में खींचा गया ग्राफ का ढाल होता है, ग्राफ का ढाल है, है कि नहीं। P और V के बीच में यदि हम लोग जब ग्राफ खींचते हैं तो ग्राफ का ढाल हम लोगों को मिलता है। आपको बताएंगे कि ग्राफ का ढाल कैसा होता है। अब देखिए यहाँ पे रुद्धोष्म प्रक्रम के समीकरण से, अब देखिए रुद्धोष्म प्रक्रम के समीकरण से, ठीक है, रुद्धोष्म प्रक्रम के समीकरण से, तो रुद्धोष्म प्रक्रम का जो समीकरण होता है वो क्या होता है, P V gamma is equal to constant, ठीक है ना, P V gamma is equal to constant. तो हम लोग इसका अवकलन करेंगे, है कि नहीं, तो लिखेंगे अवकलन करने पर, देखिए अवकलन करने पर, तो अवकलन करेंगे एक बार P को कांस्टेंट रखेंगे तो गामा का जब हम लोग P V to the power gamma का जब अवकलन करेंगे तो गामा कुछ इस प्रकार प्राप्त होगा, gamma V to the power gamma minus one. अब हम लोग क्या करेंगे, प्लस हो गया V to the power gamma constant हो, तो अब P का करेंगे तो यहाँ पर हो गया डी पी और कांस्टेंट का क्या होता है, जीरो होता है। अब हम लोग इसको बराबर के उधर ले जाएंगे तो यहाँ पर हो गया देखिए P, देखिए V to the power gamma, इसको भी हम लोग एक बार अरेंज कर लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर कितना हो जाएगा देखिए V है कि नहीं, V to the power gamma और माइनस वन है इसलिए एक V मेरा यहाँ पर आ जाएगा, इसको कहेंगे V। बात समझ में आ गया। अब इधर देखिए प्लस यहाँ पर भी हो गया v to the power gamma, इधर हो गया d p is equal to zero. बहुत धीरे धीरे कर रहा हूँ बच्चों ताकि आप लोगों को समझ में आ जाएगा। अब उसको हम लोग बराबर के उधर ले जाएंगे। यहाँ देखिए p gamma, यहाँ पर हो गया v to the power gamma by v is equal to, इसको उधर ले जाएंगे तो माइनस हो जाएगा, यहाँ पर भी हो जाएगा v to the power gamma, इधर हो जाएगा डी पी। तो v to the power gamma, v to the power gamma दोनों साइड कैंसिल हो गया। अब हम लोग ढाल निकाल लेंगे पी, है कि नहीं। एक मिनट सॉरी बच्चों, यहाँ पर कुछ गलती हो रहा है जी। यहाँ पर जब हम लोग भी जब v to the power gamma का जब हम लोग अवकलन करेंगे तो एक टर्म और आता है जिसको हम लोग कहते हैं डी we. Sorry यहाँ पर छूट रहा था मेरा डी वी, उसको मैं मेंशन कर देता हूँ। यहाँ पर क्या हो जाता है डी वी। तो अब हम लोग क्या करेंगे कि D P by D V का वैल्यू निकालेंगे, डी पी और यहाँ पर कितना हो गया डी वी। तो D P by D V का वैल्यू जब हम लोग निकालेंगे तो बच्चों तो यहाँ पर क्या मिलेगा, देखिए यहाँ से गामा यहीं पर चला जाएगा और पी और बाई यहाँ पर आ जाएगा भी। तो इस टर्म में आप लोग यहाँ पर देख पा रहे होंगे, साथ में एक माइनस का भी साइन आ जाएगा, ठीक है। तो अब आप लोग इसको समीकरण नंबर दो मान सकते हैं। अब समीकरण एक और समीकरण दो का आप तुलना करिए। समीकरण नंबर एक यहाँ पर देखिए डी पी बाई, ये समतापीय प्रक्रम का ढाल है, डी पी बाई है ना, D V is equal to minus P by V है। और यहाँ पर आप देख पा रहे हैं रुद्धोष्म प्रक्रम में D P by D V is equal to minus gamma है ना पी बाई we. तो अब क्या करेंगे कि दोनों का तुलना करेंगे, लिखेंगे समीकरण एक और समीकरण दो का तुलना करने पर। देखिए समीकरण एक समीकरण एक तथा दो का तुलना करने पर, समीकरण एक तथा दो का तुलना करने पर, है कि नहीं। जब हम तुलना करेंगे तो हम क्या करेंगे बच्चों कि ये मेरा कौन सा प्रक्रम है, आप बता सकते हैं कि ये adiabatic process है, इसलिए इसको हम लोग, है कि नहीं, ब्रैकेट दे करके यहाँ पर हम लोग ए लिख देंगे। ए से हमको क्या होगा कि दोनों के ढाल में हमको अंतर पता चल पाएगा, ठीक है ना। अब यहाँ पर भी ये isothermal process था बच्चों, आप लोग देख पा रहे हैं इसको ना, isothermal process को हम लोग क्या कहते हैं, समतापीय प्रक्रम, तो इसीलिए इसको हम लोग आई से इंडिकेट करेंगे, ये isothermal process हो गया, ठीक है ना। ये isothermal process का ढाल है और ये adiabatic process का ढाल है। अब दोनों के बीच में तुलना करिए, देखिए यहाँ पर क्या होता है। एक बात है कि यदि हम लोग यहाँ पर पी बाई we यहाँ पर भी है, देखिए माइनस पी बाई we यहाँ पर भी है, तो इस टर्म को उठा करके हम लोग यहाँ पर रख सकते हैं, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या होगा, देखिए यहाँ पर दोनों का तुलना करेंगे तो D P by D V bracket A, ये हो गया adiabatic process का। अब यहाँ पर गामा है, अब देखिए माइनस पी बाई we, यहाँ से टर्म मेरा बच रहा है माइनस पी बाई we, तो माइनस पी बाई we का वैल्यू जो है समीकरण एक से मैं यहाँ पे क्या रख दूंगा, D P by D V I रख देंगे नीचे में, ठीक है। तो यहाँ पर क्या आ गया, देखिए यहाँ पर आ गया D P by D V, ये हो गया मेरा isothermal process. तो समीकरण कुछ निकल करके ग्राफ की तुलना हो गई इस प्रकार, निकल करके इस प्रकार आया, ठीक है। तो आप इसमें हमको बता सकते हैं बच्चों कि कौन सा ढाल ज़्यादा होगा, है ना। अब इसमें बताइए कि रुद्धोष्म प्रक्रम का ढाल ज़्यादा है कि isothermal process का ढाल ज़्यादा होगा। मुझे लग रहा है कि आइसो जो रुद्धोष्म प्रक्रम जो है इसका ढाल ज़्यादा होगा, क्योंकि isothermal process में समतापीय प्रक्रम में जो ढाल प्राप्त हुआ है उसे गामा से गुना किया गया तब जा कर के वो रुद्धोष्म प्रक्रम के ढाल के बराबर हुआ है, ठीक है ना। तो आप बता सकते हैं कि कौन बड़ा है, तो इसका मतलब रुद्धोष्म प्रक्रम का ढाल बड़ा होता है। तो यहाँ पर लिख देते हैं समीकरण से स्पष्ट है, देखिए समीकरण से स्पष्ट है, है कि नहीं, समीकरण से स्पष्ट है कि रुद्धोष्म प्रक्रम, है कि नहीं, रुद्धोष्म प्रक्रम में, रुद्धोष्म प्रक्रम में P वर्सेस V के ग्राफ का ढाल, है ना, ग्राफ का ढाल समतापीय प्रक्रम से ज़्यादा होता है, है कि नहीं, समतापीय प्रक्रम से ज़्यादा होता है, समतापीय प्रक्रम से ज़्यादा होता है, ठीक है ना, समतापीय प्रक्रम से ज़्यादा होता है बच्चों। ये बात आप लोगों को समझ में आ गया होगा। तो अब हम लोग यहाँ पर ग्राफ खींचेंगे, तो ग्राफ दो होगा, दो ग्राफ लिखेंगे, एक हम लिखेंगे कि प्रसार की स्थिति का ग्राफ और एक कौन सा ग्राफ होगा, संपीड़न की स्थिति का ग्राफ। तो दोनों ग्राफ का हम अलग-अलग ढाल आप लोगों को बता के बताएंगे।
तो सबसे पहले हम लोग देखेंगे बच्चों प्रसार का, यहाँ पर प्रसार का ग्राफ। देखिए यहाँ पर प्रसार का ग्राफ, ठीक है ना, प्रसार का ग्राफ। तो प्रसार को पहले आप लोगों को समझना पड़ेगा बच्चों। यदि हम लोग किसके बीच में, P और V के बीच में, देखिए P यहाँ पर है, है कि नहीं, और V यहाँ पर है, है कि नहीं। X अक्ष में हम लोगों ने आयतन को लिया है और Y अक्ष में हम लोगों ने दाब को लिया है, ठीक है ना। तो अब प्रसार जब होता है तो इस स्थिति में आप लोग जानते हैं कि जब गैस फैलता है उसी को कहते हैं प्रसार होना। तो जब गैस फैलता है तो आयतन में वृद्धि होती है, है कि नहीं। जब गैस फैलता है तो आयतन में वृद्धि होती है और दाब उसका घटता है, ठीक है ना। तो इसका मतलब है कि जब हम लोग रुद्धोष्म प्रक्रम से हम लोग जब उसको प्रसारित करेंगे तो ग्राफ जब खींचेंगे प्रसार का, तो ग्राफ मेरा क्या होगा, नीचे की ओर आएगा। नीचे की ओर आने का मतलब कि दाब में कमी आ रही है और आयतन में जब इधर की ओर हम लोग बढ़ेंगे तो आप देख पा रहे देख पा रहे हैं कि आयतन बढ़ोतरी हो रही है। तो इस बिंदु से हम लोग खींचते हैं तो एक ग्राफ मेरा ये प्राप्त हुआ है कि नहीं, और दूसरा ग्राफ मेरा ये प्राप्त होगा, ये हुआ, ठीक है ना। तो ये दो ग्राफ है। तो अब हमको बताइए कि ग्राफ का ढाल कौन सा ज़्यादा हो, कौन सा ग्राफ का यहाँ पर ढाल ज़्यादा है, ठीक है ना। ये आयतन में देखिए दाब में कमी आ रही है, जैसे जैसे नीचे जा रहे हैं दाब में कमी हो रही है और आयतन में वृद्धि हो रही है। इसका मतलब क्या हो गया कि ये प्रसार हो रहा है। तो ढाल अब किसका ज़्यादा होता है बच्चों, तो आप लोग जानते हैं कि जो जितना खड़ा होता है, आप यहाँ पर भी देख सकते हैं, यहाँ पे आपको दिखाने का प्रयास करते हैं कि जो जितना ज़्यादा खड़ा होता है हम लोग कहते हैं कि उसकी ढाल उतनी ही ज़्यादा होती है, है कि नहीं। आप बता सकते हैं कि इसकी ढाल ज़्यादा होगी कि इसकी ढाल ज़्यादा होती है, कौन ज़्यादा खड़ा है। तो ये ज़्यादा खड़ा महसूस हो रहा है तो इसकी ढाल यहाँ पर क्या होगी, ज़्यादा होगी और इसकी ढाल यहाँ पर कम होगी, ठीक है। तो यही process यहाँ पर भी होगा। तो जो ज़्यादा जिसका ग्राफ होगा, जो खड़ी होगी, उसका मतलब है कि उसका ढाल ज़्यादा होगा। तो ये वाला जो प्रक्रिया, ये वाला जो आपका रेखा देख रहे हैं, वक्रीय रेखा, ये रुद्धोष्म प्रक्रम को इंडिकेट करेगा। ये क्या इंडिकेट करेगा, रुद्धोष्म प्रक्रम को। और ये वाला जो रेखा है ये समतापीय प्रक्रम को इंडिकेट करता है। बात समझ में आ गया बच्चों आप लोगों को। अब यहाँ पर देखेंगे संपीड़न की अवस्था में, तो संपीड़न की अवस्था को आपको समझना पड़ेगा बच्चों कि संपीड़न की अवस्था में होता है क्या, जब गैस को हम लोग दबाते हैं तो आयतन में कमी होती है और दाब बढ़ जाता है, है कि नहीं। जब हम लोग क्या करेंगे, गैस का दाब में बढ़ोतरी होती है। अब हम लोग क्या करेंगे कि कोई पिस्टन में गैस रखते हैं, उसको दबाइए आप लोग, जब दबाएंगे तो क्या होगा कि गैस दबेगी तो आयतन में कमी आती है, है कि नहीं। जब गैस में हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर आप देख रहे हैं, यहाँ पर कोई पिस्टन है, इसमें जब हम यहाँ पर गैस बराबर, इसको आयतन में यदि कमी करेंगे, आप दाब डालते हैं तो गैस क्या होती है, उसका आयतन घट जाता है। मतलब कि संपीड़न की अवस्था में आयतन कम होता है और जब इतना कम होगा तो गैस का दाब काफ़ी अधिक बढ़ जाता है, है कि नहीं। तो संपीड़न की अवस्था का ग्राफ हम लोग देखेंगे तो कैसा मिलेगा। देखिए संपीड़न का ग्राफ हम लोग यहाँ पर देखेंगे तो P और V के बीच में ही ग्राफ खींचेंगे।
तो अब इसका ग्राफ में क्या होगा कि आयतन में कमी आएगी और दाब में बढ़ोतरी होगी। तो इस बिंदु से हम लोग स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ से क्या होगी, आयतन में कमी आ रही है और दाब में क्या हो रही है, वृद्धि हो रही है। इस प्रकार का ग्राफ होगा। तो यहाँ पर भी दो ग्राफ खींचेंगे इस प्रकार। अब आप लोग यहाँ पर बताइए कि इस स्थिति में इससे ठीक इसका जस्ट उल्टा है तो कौन सा ज़्यादा खड़ा होगा? खड़ा तो आप देख पा रहे हैं कि इस स्थिति में ये होगा, नहीं उल्टा हो गया ना, तो ये खड़ा हो जाएगा, तो इसका मतलब है कि ये क्या होगा, मेरा ऊपर की ओर जा रहा है। तो ग्राफ को भी एक बार समझा देता हूँ कि जैसे आप देख रहे हैं ग्राफ जैसे जैसे ऊपर जा रही है तो क्या हो रही है कि दाब आयतन में देखिए घट, मतलब घट रही है, क्योंकि आयतन अक्ष से हम लोग इधर की ओर बढ़ रहे हैं, ठीक है ना। आप देख रहे हैं आयतन अक्ष से इधर की ओर बढ़ रहे हैं, आयतन अक्ष में इधर की बढ़ना मतलब आयतन को घट रहा है और धीरे धीरे ऊपर जा रहे हैं, इसका मतलब दाब में वृद्धि हो रही है। तो संपीड़न का ये ग्राफ है। इसको थोड़ा सा आप लोगों को लॉजिकली बच्चों समझना पड़ेगा। तो ये वाला जो ग्राफ देख पा रहे हैं, ये पहला वाला, उसको हम लोग कहते हैं रुद्धोष्म, रुद्धोष्म प्रक्रम का ये ग्राफ है। कौन सा प्रक्रम है? ये रुद्धोष्म प्रक्रम का ग्राफ है। और ये कौन सा ग्राफ होगा? समतापीय प्रक्रम का ग्राफ होगा। ये समतापीय प्रक्रम का ग्राफ है। तो ये बातें आप लोगों को समझ में आ गई होगी बच्चों, ठीक है। तो आज मेरा वीडियो बच्चों इतना ही रहेगा, आप लोग इसको समझने का प्रयास करेंगे, है ना। यदि वीडियो एक बार में आप लोगों को समझ में नहीं आता है तो उसे दो बार देखने का प्रयास करें और उसे अच्छी तरह से समझने का कोशिश करें बच्चों। यदि जो भी बातें आप लोगों को समझ में नहीं आएगी उसे आप लोग कमेंट बॉक्स में लिख करके भेजेंगे, मैं उसे समाधान करके आप तक जरूर पहुंचाने का प्रयास करूंगा, ठीक है। तो नेक्स्ट दिन आप लोगों के साथ मुलाकात होगी बच्चों एक नए टॉपिक्स के साथ, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि रुद्धोष्म प्रक्रम में कार्य ज़्यादा होता है या समतापीय प्रक्रम में कार्य ज़्यादा होता है, है कि नहीं। दोनों में आज मैंने ग्राफ के ढाल की तुलना किया था, कल मैं उसके कार्य की तुलना करूंगा कि, कि समतापीय प्रक्रम में कार्य ज़्यादा होता है या रुद्धोष्म प्रक्रम में कार्य ज़्यादा होता है। हम लोग इसके बारे में चर्चा करेंगे नेक्स्ट class में, ठीक है। और साथ ही साथ में ये भी चर्चा करूंगा कि चक्रीय प्रक्रम में, है कि नहीं, क्या होता है, आ, समदाबीय समतापीय प्रक्रम में क्या होता है, इसके बारे में भी मैं आप लोगों को डिटेल्स में बताने का प्रयास करूंगा। तो ठीक है बच्चों, आज इतना ही रहेगा। आप लोग अच्छी तरह से वीडियो को देखें और हमेशा आप लोग खेलते रहें, हंसते रहें, मुस्कुराते रहें और इसी प्रकार हमारे वीडियो को बच्चों आप लोग देखते रहें। आज आप लोगों ने जो वीडियो को देखा बच्चों, इसके लिए बहुत बहुत धन्यवाद। लॉट्स of thanks. जय हिंद।